So hey guys welcome back to another video of XC Gaming and this is the video number 37 of tournament series और 36 में भी मेरे को पता नहीं उतना कंफर्म बट हाँ 36 TOURNAMENT सीरीज़ की हमारी ये वीडियो है। तो भाई लोग यार बहुत दिन बाद मतलब बहुत ज़्यादा लेट हो चुका था। हम, हमने मतलब एक TOURNAMENT टिप्स से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की थी। हालांकि कुछ प्रॉब्लम थी, मतलब प्रॉब्लम क्या थी यार, कुछ अलग ही वीडियो की डिमांड आ रही थी तो इसलिए मैंने वो अपलोड कर दी थी। बट और एग्जाम चल रहे थे तो इसलिए थोड़ा सा ब्रेक है, तीन दिन में एक वीडियो आ रही है तो वो थोड़ा एडजस्ट कर लेना, हर तीन दिन में एक वीडियो आएगी तो यार समझ लो, ठीक है, थोड़ा एडजस्ट कर लेना। तो आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ एयर ड्रॉप के ऊपर, मतलब एयर ड्रॉप का कुछ ऐसा प्लेस जहां पर आपको कुछ ऐसा टाइम, स्पेसिफिक ऐसा एक टाइम पीरियड जहां पर आपको एयर ड्रॉप कॉल करना चाहिए, और कुछ ऐसे प्लेसेस जहां पर आपको एयर ड्रॉप कॉल करनी चाहिए। मतलब प्लेसेस की बात नहीं कर रहे भैया, ठीक है, क्योंकि एयर ड्रॉप तो कहीं भी मंगवा सकते हो ना, लेकिन कुछ ऐसे एक दो प्लेसेस की बात करेंगे, मतलब कुछ ऐसे मतलब स्पेसिफिक प्लेस, कहने का मतलब, मतलब समझो मैं उस प्लेसेस की बात नहीं कर रहा हूँ जैसे भीमा शक्ति और शिपयार्ड, ये बुलजा, ये, ये प्लेसेस नहीं, मैं कुछ ऐसे प्लेसेस की बात कर रहा हूँ जहाँ पर लैंड फ्लैट हो या कुछ स्लोप हो, कुछ ऐसे प्लेसेस की बात कर रहा हूँ, समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो आज की वीडियो बस इसी से रिलेटेड है, तो अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को और वीडियो को लाइक कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो भैया, अगर TOURNAMENT खेलना है मैक्सिमम प्लेयर्स के पास, मतलब पूरी स्क्वाड में मैक्सिमम, मतलब मिनिमम बात करें, सॉरी मैक्सिमम नहीं, मिनिमम आपके तीन दो प्लेयर के पास एयर ड्रॉप तो होना मतलब कंपलसरी है ही। बाकी एक प्लेयर्स अपना ये बॉनफायर वगैरह लगा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, बट लगा सकते हो। बॉनफायर वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छी होती है TOURNAMENT से रिलेटेड, अगर आप TOURNAMENT खेलते हो, रिलेटेड नहीं TOURNAMENT खेलते हो तो, क्योंकि आपको यार वहाँ पर सर्वाइवल में ज़्यादा हेल्प करती है। अगर आप वन वर्सेस फोर या one versus three situation handle कर रहे हो, one versus two situation handle कर रहे हो, मेडिकेट आप लगा नहीं पा रहे हो, तो वहाँ पर आप बॉनफायर का यूज़ कर सकते हो, बेस्ट ऑप्शन है रसर के लिए, ओके। बाकी प्लेयर्स हमारे जो तीन प्लेयर होते हैं उनके पास एयर ड्रॉप होना कंपलसरी है, कंपलसरी मतलब कंपलसरी है। और ये अभी कैसे आप यूज़ करते हो और किन किन जगह पे यूज़ करना ज़्यादा मतलब अच्छा होता है, और हाँ कौन कौन सी ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पर एयर ड्रॉप अच्छा होता है यूज़ करना, और कौन से ऐसा टाइम आता है, कुछ एक ऐसा टाइम पीरियड जहाँ पर आपको एयर ड्रॉप को कॉल करना चाहिए और एयर ड्रॉप का यूज़ करना चाहिए, यूटिलाइज एकदम अच्छे तरीके से। तो वो क्या होता है, देखो पहली बात तो आप समझो कि एयर ड्रॉप कब कब आपको मतलब एकदम सही टाइम पे कब मंगवानी चाहिए। पहली बात तो यार आपके पास लूट हुई, लूट हो गई और आप अच्छे से खेल रहे हो, रश खेल रहे हो, सर्वाइव खेल रहे हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप ब्रूटल खेल रहे हो और या फिर आप कैसा करके कैम्प कर रहे हो। कैम्प करने का मतलब वो नहीं होता गलत वे में मत लेना कैम्प, मतलब TOURNAMENT में कैम्प अलग होता है और रैंक में कैम्प अलग होता है, ओके। तो अभी आप कैसे खेल रहे हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और अगर आपके पास सफिशिएंट लूट है तो एयर ड्रॉप जल्दी से जल्दी कॉल करने का कोई भी सेंस नहीं बनता है, समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। क्या क्या होता है अगर आपके पास मैक्सिमम मतलब सॉरी मिनिमम आपके पास अच्छी अच्छी ग्लू वॉल्स हैं, अच्छी अच्छी ग्लू वॉल्स मतलब एकदम कलेक्शन ऑफ ग्लू वॉल्स भी है और एकदम वेस्ट वेस्ट भी है और गन वन भी है, अच्छी खासी आपकी लूट हो गई है ब्लू जोन में या फिर कहीं भी आप गए आपकी लूट एकदम परफेक्ट हो गई है, बस ग्लू वॉल में थोड़ा सा कमी है तो वहाँ पर एयरड्रॉप आप कॉल मत करो, आप आप मतलब अपना सेंस दिखाओ, थोड़ा सा मतलब एकदम गलत वे में सेंस मत दिखाओ, अच्छे तरीके से सेंस दिखाओ और एयरड्रॉप को कॉल मत करो, बिल्कुल भी कॉल मत करो और एंड तक सर्वाइव करने का ट्राई करो। और जब लास्ट से सेकंड जोन आए, थर्ड जोन आए, आपको कवर नहीं मिल पा रहा है, तब आप एयरड्रॉप को यूज़ कर सकते हो एकदम टैरेंट प्लेस पे, ओके, एकदम फ्लैटली प्लेस पे, फ्लैट प्लेस पे आप एयरड्रॉप का यूज़ कर सकते हो और कभी भी स्लोप पे भी आप एयरड्रॉप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, बट इसके लिए मैं आखिरी में बताऊंगा कि दो प्लेसेस कब यूज़ करने हैं। अभी समझो मैं क्या बोल रहा हूँ। ऐसे प्लेसेस पे कुछ एयर ड्रॉप यूज़ कर सकते हो, ऐसे टाइम पीरियड में कुछ ऐसा आप एयर ड्रॉप यूज़ कर सकते हो, ओके। लास्ट जोन में कभी भी अगर समझना, अगर आपके पास लूट है तो एयर ड्रॉप को यूज़ मत करना। पहला पॉइंट हमारा यही है कि कभी भी अगर आपके पास अच्छी खासी लूट है तो एयर ड्रॉप को यूज़ बिल्कुल भी मत करना, छूना भी मत उसको, ठीक है। एकदम लास्ट से सेकंड जोन तक वेट करना उसका, अगर वेट कर सकते हो तो। और अभी एक सेकंड मतलब अपना सेकंड टिप मान लो, समझ लो, अगर आपके पास लूट नहीं है, आप उतर गए, आपकी अर्ली फाइट हो गई, क्या हो गया, कुछ भी कोई भी ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ के मतलब जहाँ पर आपको जाना पड़ता है जिस सिचुएशन से होकर, और उस सिचुएशन से जाने के बाद, होकर जाने के बाद आपके पास लूट की कमी हो जाती है, आपके पास अच्छी खासी वेस्ट नहीं है, ये आपके पास लूट नहीं है, आपके पास एकदम वेपन्स नहीं है अच्छे खासे, ठीक है। ये सब अगर सीन होता है, ये सब सीन क्रिएट होता है, तब आपका एयर ड्रॉप जब चार्ज होता है, क्योंकि अगर स्टार्टिंग में TOURNAMENT में लूट होती है और मिड में यार लूट होना पॉसिबल नहीं होता, समझो मैं क्या बोल रहा हूँ। TOURNAMENT स्टार्ट होता तब आप लूट करते हो, ये थोड़ी ना होगा कि मतलब अगर आपके पास लास्ट से फोर्थ जोन है और मतलब जोन बड़ा है, इतना इतना छोटा भी नहीं है बट इतना बड़ा भी नहीं है, मीडियम साइज जोन है और वहाँ पर आप लूट कर रहे हो, ये सब तो नहीं होता ना TOURNAMENT में। मतलब बीच में लूट करने थोड़ी ना चले जाओगे आप पीक से भी मत सकती, आप वेट करोगे ना TOURNAMENT में एंड तक तो एंड सर्वाइव करने का और किल पॉइंट्स निकालने का, तो वहाँ पर लूट करना इतना पॉसिबल नहीं होता है। तो वहाँ पर वो इन बंदों के लिए बोल रहा हूँ जिनकी फाइट जल्दी हो जाती है, उनके साथ यही सिचुएशन हो पाती है कि उनके पास लूट नहीं होती है और बंदे काफ़ी अलाइव होते हैं, जोन छोटा हो जाता है, तो वहाँ पर लूट करने जाने का कोई सेंस नहीं बनता है। तो वहाँ पर आप एयर ड्रॉप का यूज़ कर सकते हो, जहाँ से थोड़ी बहुत लूट मिल जाएगी और अगर आप शेयर कर लोगे तो बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और गाइस देखो, एयर ड्रॉप में कौन सी वेपन किस रोल के लिए बेस्ट होती है वो वीडियो अलग आ जाएगी, सेपरेट आ जाएगी, because बहुत लंबी हो जाएगी, एक्सप्लेन करना पड़ेगा अच्छे से। तो ये आप मतलब राउंड फिगर में ये मान के चलो, अगर आपके पास ग्रोजा निकलती है तो सपोर्टर या फिर आपका असॉल्टर रख सकता है, ठीक है। ड्रैगन निकलती है तो असॉल्टर सपोर्टर रख सकता है, रशर के पास नहीं है तो बड़ी मुश्किल से वो रख सकता है, बट हाँ रख ले चलेगा। लेकिन अगर एम सेवन नाइन निकलती है तो सपोर्टर को दे दो, वरना फिर आप सीधा रशर को दे दो एम सेवन नाइन, ओके। ये बात ध्यान रखना, एम सेवन नाइन रशर है सपोर्टर। बाकी अगर इनमें से दो अच्छा नहीं चला पाता है कोई, बाकी अगर कोई तीसरा बंदा अच्छा चला लेता है तो उसको दे दो, क्योंकि यार आपको किल पॉइंट से मतलब होते हैं और जो अच्छा चला लेता है वो किल पॉइंट ज़्यादा निकालेगा, इस बात का हमेशा ध्यान रखना। तो उस प्लेयर को दे देना जो कि परफेक्टली उस पर मतलब एकदम एकदम सेट है। और गाइस कभी-कभी क्या होता है कि आपको पता नहीं होता है कि ड्रॉप कब मंगवाएं, ठीक है, और आप क्या करते हो एंड तक वेट करते हो और फिर एंड में वेट करने के बाद आप करते क्या हो, मतलब फाइट ले लेते हो, आपको पता नहीं चलता, ड्रॉप आपका रखा ही रह जाता है। तो इस बारे में हमेशा ध्यान रखना, ये मेरे साथ बहुत होता है, ठीक है। यार देखो ड्रॉप आपको तभी मंगवाना है जब आपकी उसको नीड हो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है आपके पास लूट भी है, सब कुछ है, वॉल्स भी हैं, सब पूरा है, तो आपको ड्रॉप मंगवाना आप उतना अच्छा मतलब अच्छा समझते नहीं हो और आप आराम से वेट करते हो ताकि आपको बंदे ना स्पॉट कर लें। अगर आप ड्रॉप मंगवाओगे तो बंदे आपको स्पॉट कर लेंगे, ओके, आपकी थर्ड पार्टी हो जाएगी। तो और कोई रश करके मार देगा या कुछ हो जाएगा या फिर कोई ग्रेनेड फेंक देगा, आप सर्वाइव कर रहे हो वहाँ पर, आप ड्रॉप मंगा लिए, कोई ग्रेनेड फेंक देगा, कुछ लॉन्चर मार देगा, ये सब नेगेटिविटी अपने दिमाग से निकाल देना। क्योंकि यार अगर कुछ रिस्क तो लेना पड़ेगा, पहली बात तो समझ लो रिस्क तो लेना पड़ेगा। और ड्रॉप में मंगवाने के लिए इसलिए बोलता हूँ ताकि बंदों को लगेगा, ताकि बंदों को लगेगा, कुछ बंदे ऐसे होते हैं ना, कुछ स्क्वाड्स ऐसे होती हैं कि अगर वहाँ पर बंदे आ रहे हैं, अगर आपने ड्रॉप मंगवा लिया, चारों बंदों ने मंगवाया, मतलब तीनों बंदों ने, चारों बंदों ने, अगर वो देखेंगे ड्रॉप ज़्यादा है और वहाँ पर बंदे आ रहे हैं, मतलब वहाँ पर बंदे ऑलरेडी हैं, तो वो जो बंदे आ रहे थे वो रुक जाएंगे, वो यही समझ लेंगे भैया बंदे हैं, या फिर कोई अच्छी स्क्वाड होगी तो बोलेगी चलो मारते हैं। अगर तुम तो तुम्हारे पास कोई बंदा आ रहा है, तुम लोग बैठे हुए हो आराम से सर्वाइव कर रहे हो, तुम्हारे पास अपॉर्चुनिटी है उनको मारने की, तुम्हारे पास एक बेनिफिट, मतलब तुम्हारे पास एक एडवांटेज रहेगा कि हम उसको ठोक देंगे, वो तो रश करेगा, हम तो एकदम खड़े रहेंगे, सीधा ड्रैग कर देंगे, मर जाएगा वो। तो वो सब वो सब कोऑर्डिनेशन आपके ऊपर मैटर करता है, कैसा आप उसको सिचुएशन को हैंडल कर ले जाते हो। लेकिन अगर ड्रॉप नहीं मंगवाओगे तो ये मतलब नेसेसरी नहीं, मतलब एकदम कंफर्टेबल फील नहीं कर पाओगे आप, क्योंकि कभी कभी आप लास्ट में सोचोगे यार हम ड्रॉप मंगवा लेते तो ये हो जाता, ड्रॉप मंगवा लेते वो हो जाता। तो हमेशा ध्यान रखना, ड्रॉप अगर लेके गया हो तो उसका फुल यूटिलाइज करना, वरना मत लेके जाना। और हाँ एक चीज़ और सुन लो, अगर तुम्हारे पास सब कुछ एकदम आर्नामेंट्स खतरनाक तरीके से हैं, वेस्ट वेस्ट है, सारे एकदम जितने प्लेयर्स हो चारों प्लेयर्स के पास भर भर के लूट है, ग्लू बॉल्स हैं, सारा एकदम अच्छी अच्छी गन्स है, वेपन्स हैं, अगर एम सेवन नाइन किसी को चलानी है तो ड्रॉप बुला लेना, नहीं चलानी है मतलब जरूरी नहीं है, रेयर केस में निकलती है एम सेवन नाइन बैठा निकलती है, मतलब उसमें कोई वैसा वाला केस नहीं होता है कि निकलेगी नहीं निकलेगी, वो सब मतलब जादू वाला मंत्र, जादू मंत्र होता है, सब निकल गई तो निकल गई, नहीं निकली नहीं निकली, वो सब बात की बातें हैं। अगर आपका ड्रॉप नहीं बुलाना है, आपको स्पॉट नहीं करवाना बंदे को, तो आप एक काम कर सकते हो, लास्ट जोन में एयरड्रॉप फेंक देना, खुले में फेंक देना ड्रॉप, लास्ट से second zone third zone slope पे अगर है तो स्लोप पे फेंक देना। अभी दो प्लेसेस मैंने बताया था ना, बताऊंगा, फ्लैट है स्लोप है, अगर तुम स्लोप पे हो, ऊपर हो स्लोप पे, मतलब नीचे स्लोप जा रहा है तो ऊपर से फेंक देना, कवर मिल जाएगा आराम से। और या फिर अगर तुम तुम नीचे हो और स्लोप तुम्हारा ऊपर है तो भैया एयर ड्रॉप मत फेंकियो, या फिर किसी के अंगड़ में फेंक दियो, मतलब अंगड़ मतलब सॉरी ये थोड़ा देहाती लैंग्वेज होगी, आप किसी के सपोर्ट में फेंक देना ताकि आपका एयर ड्रॉप रुक जाए, वरना नीचे चला जाएगा, कोई फायदा नहीं रहेगा उसका। और एकदम फ्लैट प्लेस पे तो आप आराम से फेंक सकते हो। अभी मैं क्या बताने वाला हूँ, कुछ ट्रिक है, छोटी सी ट्रिक समझ लो, या फिर ट्रिक नहीं तो कुछ भी समझ लो। इसको ट्रिक नहीं बोलते हैं, इसको ट्रिक इसलिए नहीं बोलते हैं कि कभी कभी ये तुम्हारे ऊपर उल्टा असर कर जाती है। क्या होता है कि कभी कभी आपको एयर ड्रॉप अगर नहीं बुलाने हैं, सारे आपके पास आर्नामेंट्स एकदम अच्छे तरीके से, तो आप क्या करो कि लास्ट जोन में, लास्ट से सेकंड जोन में एयर ड्रॉप फेंक दो, तीनों बंदे चारों बंदे एयरड्रॉप फेंक दो। अभी गाइस क्या होगा वहाँ पर, अगर जब आप फाइट लोगे या फिर मतलब दो तीन टीम बची में, तीन चार टीम है वहाँ पर फाइट कर रही है, तो एयरड्रॉप गिरेगा, किसी ना किसी के ऊपर गिरेगा, अब चाहे वो आपके ऊपर गिरे चाहे एनिमी के ऊपर गिरे, अगर ऊपर गिरेगा तो बंदे एलिमिनेट होंगे, ये आपको बेनिफिट मिलेगा। किल पॉइंट तो नहीं मिलेंगे बट हाँ बंदे कम हो जाएंगे। ओके, आप मतलब अगर टॉप फाइव करना है, आपको टॉप टू करना है, मतलब ये सब वगैरह ना, ये सब सीन आप कर सकते हो वहाँ पर, बट उतना अच्छे से नहीं करना, मतलब एकदम अच्छे से करना, वरना आपको लेने के देने पड़ जाएंगे, आप ही के टीममेट्स एलिमिनेट हो जाएंगे, खूब खूब गाली खाओगे फिर। तो गाइस आज की वीडियो में मेरे को इतना ही बोलना था गाइस, और थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, बिकॉज थोड़ा हेल्प कर देना हमारी, थोड़ा सा आगे बढ़ने में, सपोर्ट करने में। सो गाइस अभी मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। This was see you next video guys, till and take care, जय हिंद।